ये जो आपने अभी डिज़ाइन देखी, ये डिज़ाइन मैंने Midjourney, Photoshop और ChatGPT को यूज़ करके क्रिएट करा है। इसके अलावा मैंने किसी और टूल की हेल्प नहीं ली है। बहुत ही सिंपल प्रोसेस है सारे, मैं स्टेप बाय स्टेप आपको एक्सप्लेन करूंगा कैसे मैं Midjourney पे जाकर के मैंने प्रॉम्प्ट डाले, प्रॉम्प्ट में क्या क्या चेंजेस करे, उसके अकॉर्डिंग जो भी मुझे रिजल्ट मिला उस रिजल्ट को यूज़ करके मैंने उसके अकॉर्डिंग ChatGPT पे जाकर कंटेंट क्रिएट करा है। कंटेंट और इमेज एक दूसरे को कॉम्प्लीमेंट कर सके, और फिर उन इमेज और कंटेंट को यूज़ करके मैं Photoshop पे मैंने कैसे कैसे डिज़ाइन करे हैं वो सारे स्टेप्स मैं आपको एक एक करके एक्सप्लेन करूंगा। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं, let's go. Midjourney पे जाकर के मैंने जो प्रॉम्प्ट डाली थी वो था college student flying in air wearing a headphone passing through cloud in the style of Nikon Z nine, aerial photography, low angle, joyful and optimistic, eight K resolution, music flying in the clouds. मैं चाहता था कि क्लाउड्स में ना म्यूजिक के आइकन ऐसे फ्लाई करता हुआ मिले, लेकिन वो नहीं मिला। और ये काफ़ी मतलब एक, एक हैप्पी वाइब्रेंट वाइब नहीं दे रहा था ये इमेज। तो इससे मैंने क्या करा, फिर मैंने प्रॉम्प्ट में चेंजेस करे। सेम वही था, college student flying in the air wearing headphone passing through clouds in the style of इतना है, स्काई फिल्ड विथ, ये जो प्रॉम्प्ट में यहाँ पे मैंने ऐड करा वो है sky filled with balloons, hot balloons, music icon, happy and vibrant atmosphere. अब ये डालती ही मुझे हैप्पी एंड वाइब्रेंट तो मिला, लेकिन मुझे इसमें कुछ जमा नहीं। तो मैंने थोड़े बहुत और प्रॉम्प्ट में चेंजेस करे थे। वो था, uh, ये तो सेम था, college students flying in the air wearing headphone passing through clouds, photography by medium format Hasselblad camera, happy vibe, eight K resolution, sky filled with balloons, hot balloons, music icons, happy and vibrant atmosphere. यहाँ पे मुझे मिला, मुझे इससे भी कुछ ज़्यादा मुझे होप नहीं दिखा। एक और अटेम्प्ट मैंने मारी, उसमें मैंने बाकी सारे प्रॉम्प्ट में मैंने एक जो चीज़ ऐड करा था वो था सररियल इमेजिनेशन। अब क्योंकि मुझे एक out of the world feeling चाहिए थी हेडफोन के फीचर में, तो उसके लिए मैंने सररियल इमेजिनेशन डालते ही मुझे ये मिला। इसमें से मुझे दो इमेज काम के लायक लगा, लेकिन मैं इसे और एक्सप्लोर करना चाहता था, वो था अपना ये और ये दूसरा। अच्छा, ये दोनों मुझे काम के लगे, तो उसके लिए मुझे क्या करना, वी वन वी टू पे क्लिक करके मैं इन दोनों के चार चार ऑप्शंस मैंने क्रिएट करे। इस वाले का अगर आप देखो यहाँ पे तो ये चार ऑप्शंस मिले, पर ये भी मुझे उतना इंटरेस्टिंग नहीं लगा। लेकिन इसका अगर आप देखो तो यहाँ पे मुझे ये, जहाँ पे ये चार मिले, इसमें से मुझे ये इंटरेस्टिंग लगा था। लेकिन बहुत ज़्यादा बैकग्राउंड में अगर आप देखो तो नॉइज़ है, बहुत ज़्यादा एलिमेंट्स हैं जो कि हमें टाइपो में प्रॉब्लम करेंगे। तो उसके लिए मुझे क्या करना था, वो मुझे Photoshop में करना था, जो भी करना था उसके लिए, तो वो मैं Photoshop में जाकर के आपको दिखाऊंगा कि कैसे मैंने इस बैकग्राउंड के इन एलिमेंट्स को क्लीन करा। मैंने यूट्यूब पे क्लिक करके फिर इसे रेंडर पे डाल दिया। रेंडर मिलते ही मुझे मैंने इसको अपस्केल फोर एक्स कर दिया और फिर मुझे ये इमेज मिला। अब इस इमेज को मैं Photoshop में जाकर के क्लीन करूंगा। जीपीटी पे जाकर के मैंने जो प्रॉम्प्ट डाली थी वो था create content for headphone brand, sound of the headphone feels like out of the world. मतलब एक out of the world feeling चाहिए थी मुझे हेडफोन के कंटेंट से, क्योंकि मैंने जो इमेज जनरेट करा था उस इमेज में एक out of the world experience दिख रहा था। तो उसके लिए मैंने ये प्रॉम्प्ट डाली और उससे रिलेटेड मैंने बहुत सारे टेक्स्ट मैंने यहाँ पे जनरेट करे। अब उसमें से ये जो टेक्स्ट है वो यूज करूंगा यूनिवर्स इन एवरी नोट, और फिर मैं यूज करूंगा features that defy earthly limit. और ये जो साउंड कर रहा है ये बिल्कुल एग्जैक्ट जो मैंने इमेज क्रिएट करा है उससे रिलेटेड है ये सारे टेक्स्ट। और कुछ फीचर्स हैं वो यहाँ पे मैं ऐड कर दूंगा, stellar sound quality, zero gravity comfort, astral connectivity. तो ये तीन चार टेक्स्ट है, इनको यूज़ करके मैं डिज़ाइन करता हूँ। तो चलिए नेक्स्ट स्टेप की तरफ आगे बढ़ते हैं। अब आप अगर यहाँ पे देखो तो यहाँ पे बैकग्राउंड में बहुत सारी चीज़ें हैपनिंग सी हैं। अब यहाँ पे मैं टाइपो करूँगा तो ये दिखेगा नहीं मेरा टाइपोग्राफी और बहुत सारी प्रॉब्लम आएंगी। तो मैं इसे फिर मैं क्या करता हूँ, मैं जाता हूँ सिलेक्शन टूल लेकर के, ये जो बैकग्राउंड का जो एरिया है जिसमें मुझे बहुत ज़्यादा नॉइज दिख रहा है वो ये है। इस कंप्लीट एरिया को सिलेक्ट करके रफ सिलेक्शन ही करूँगा और फिर मैं जाऊँगा जनरेट फिल पे क्लिक करूँगा। जनरेट फिल पे क्लिक करते ही प्रॉम्प्ट आएगा। प्रॉम्प्ट में मैं क्या करूँगा, मेक स्काई क्लियरर, ये प्रॉम्प्ट डाल करके मैं जनरेट पे क्लिक करूँगा। जनरेट पे क्लिक करते ही मुझे ये यहाँ पे ये कुछ जनरेट करके दिया है। पहले से तो बेटर है पर मुझे उतना बेटर नहीं लग रहा। लेकिन फिर अगर मैं राइट साइड पैनल में जा करके देखूँ तो यहाँ पे तीन चार ऑप्शन इसने दिए हैं। उन तीन चार ऑप्शन में अगर मैं देखूँ तो मुझे ऐसा कुछ कोई भी उतना इंटरेस्टिंग नहीं लगा। इंटरेस्टिंग लग रहे थे लेकिन टाइपोग्राफी पॉइंट ऑफ व्यू से क्योंकि मुझे टाइपोग्राफी क्लियर दिखाना था उसके लिए मुझे ये सही नहीं लगा। तो मैंने दोबारा से जा करके यहाँ पे जनरेट पे क्लिक करा और फिर मुझे इसने और कुछ ऑप्शंस दिए। उन ऑप्शंस में मैंने चेक देखा कि ये बेटर लग रहा था, लेकिन इसके जो ये राइट में है ये मुझे ज़्यादा बेटर लग रहा था क्योंकि बहुत ज़्यादा क्लीन कर दिया है इसने बैकग्राउंड को। तो मैं फिर इस इमेज के साथ जाऊंगा और इस इमेज को भी थोड़ा मैं क्लीन करने की कोशिश करता हूँ। इस इमेज में आप देखो ना तो यहाँ पे ना बहुत सारे ये डिस्ट्रैक्टिंग एलिमेंट्स है, इसे मैं इरेज करता हूँ और वही मैं जो जनरेटिव फिल न्यू फीचर है उसको यूज़ करके करूँगा। उसमें बहुत कुछ नहीं करना आपको, आपको सिर्फ इन सारे में रफ सिलेक्शन करना है। इन सिलेक्शन करने के बाद फिर यहाँ पे जनरेटिव फिल पे क्लिक करना है, फिर जनरेट पे क्लिक करना है और आप अगर देखो तो यहाँ पे ये सारे एलिमेंट्स रिमूव हो जाते हैं। बहुत ही सिंपल प्रोसेस है। इमेज की editing new generative fill tool से काफ़ी इम्प्रूव हो गया है, काफ़ी फास्ट हो गया है। फोटोशॉप में जाकर के मैंने ये इमेज लाया और इस इमेज को मैंने क्या करा, इसके जो क्योंकि मुझे इस फीमेल के पीछे ना टाइपो करना था तो मैंने इसको अलग से क्रॉप कर लिया। अगर आप देखो यहाँ पे तो ये एक रफ क्रॉप है, बहुत ज़्यादा डिटेल में नहीं क्रॉप करा हुआ है, लेकिन ये आ, काम आ जाएगा हमारा टाइपोग्राफी इसके पीछे डलने पे ही सही लगेगा। तो ये दो लेयर्स हैं। अब प्रॉब्लम क्या आएगी ना इसमें कि ये जो बैकग्राउंड है ना इसमें बहुत सारे कलर्स हैं तो ये डिस्ट्रैक्ट कर सकता है। तो बैकग्राउंड के कलर को मैं चाहता हूँ ये सारे एलिमेंट्स रहे, लेकिन इसको थोड़ा सा डिम करने के लिए मैंने क्या करा कि इसमें ये एक पीछे नया लेयर लेकर के, क्योंकि ऑलरेडी मेरे पास ये लेयर है एक, तो इस लेयर की ओपेसिटी को कम कर दूंगा। तो आप अगर देखो तो जो भी थोड़ा बहुत डिस्ट्रैक्टिंग एलिमेंट था वो गया, अब काफ़ी क्लीन और कुछ भी टेक्स्ट डालेंगे इस पर हम तो क्लियर दिखेगा। ये हो गया। तो सबसे पहले मेरा काम क्या होगा, मैं जाऊंगा टेक्स्ट लेकर के आऊँगा। तो सबसे पहला जो टेक्स्ट है वो है यूनिवर्स। क्लिक कंट्रोल वी और ये हमारा फॉन्ट भी ये है कैल्सियो फॉन्ट है और यूनिवर्स मेरा टेक्स्ट है। इसे मैं बड़ा करूँगा, इसके साथ थोड़ा प्ले राउंड करना है, एंटर, इसे मैं अलाइन करता हूँ, फिर ये डन है। अब मैं यहाँ पे सिलेक्शन करके यहाँ पे थोड़े बहुत टेक्स्ट ऐड करने हैं मुझे, वो यहाँ पे यूज कर, यूज़ करूँगा मैं टेक्स्ट को। नेक्स्ट जो टेक्स्ट है कंट्रोल शिफ्ट आई और ये यहाँ पे मास्क। अब मैं वो दूसरा टेक्स्ट लेकर के आऊँगा, वो है आपका in every note, control V. अब इससे मैं छोटा करूँगा क्योंकि मुझे उतना बड़ा नहीं चाहिए ये, और ये टेक्स्ट दो अलग-अलग रहेंगे, इसे मैं बड़ा स्पेस दे करके और इसे अरेंज करूँगा मैं यहाँ पे। और वाइट कलर का फॉन्ट करूँगा इसमें और ये हो गया हमारा पार्ट डन। अब क्या है, अब मुझे यहाँ पे एक बॉक्स लेना है, तो रेक्टेंगल टूल लेकर के यहाँ पे एक बॉक्स क्रिएट करूँगा और ये यहाँ पे आएगा। ये रहेगा पीछे की तरफ हमारे इस लेयर के पीछे, तो इसे मैं पीछे करता हूँ और ये जो मैं इसे कॉपी करके ऊपर लेकर के आऊँगा, इसकी ओपेसिटी पूरी करूँगा, इसे यहाँ पे क्लिप मास्क कर दूँगा, कंट्रोल टी करके। और जो हेडफोन का एरिया है मुझे उसे हाईलाइट करना है, तो उसके लिए मैं इसे बड़ा करूँगा और फिर ये पार्ट यहाँ पे टर्न। फिर से इसे कॉपी करके कंट्रोल टी और इस एरिया में मुझे इस वाले पार्ट को दिखाना है, टॉप पार्ट को, ये वाला पार्ट यहाँ पे दिखाना है, तो वो यहाँ पे सही है। अब क्योंकि ना ये अगर आप देखो यहाँ पे, तो यहाँ पे यहाँ वाला जो इमेज है ये, ये, ये इसके ऊपर आने से हाइड हो जा रहा है, तो उसके लिए मुझे क्या करना है, यहाँ पे सिलेक्शन क्रिएट करना है और यहाँ पे जा करके इसे मास्क कर दूंगा मैं इस पर क्लिक करके। तो ये हो गया हमारा मास्क। अब दोनों एरियाज हाईलाइट हो गए हैं, ये टॉप वाला पार्ट यहाँ पे दिख रहा है, यहाँ पे ये पार्ट दिख रहा है। अब मुझे नेक्स्ट टेक्स्ट लेकर के आना है, वो है आपका features that defy earthly limits. Control V, पर यहाँ पे मैं ये फॉन्ट नहीं रखूँगा, यहाँ पे मुझे फॉन्ट चाहिए, वो है आपका फ्यूचरा। उसके लिए मैं यहाँ पे जाऊँगा F U T U, Futura का बुक फॉन्ट यूज़ करूँगा मैं, इसे छोटा करूँगा और ये यहाँ पे इसे मैं फुल कैप्स करूँगा, फुल कैप्स करके इसे और छोटा, क्योंकि मैं बहुत ज़्यादा इस वर्ड को हाईलाइट नहीं करना चाहता हूँ, और इनके बीच की स्पेसिंग भी बढ़ा दूंगा मैं, और छोटा, इसे थोड़ा और, ये सही है। अब क्या यहाँ पे थोड़ी सी विजिबिलिटी इशू आ रही है, तो उसके लिए क्या करेंगे हम, यहाँ पे क्लिक करके एक ग्रे कलर लूँगा मैं, ये सही है ग्रे कलर, और यहाँ पे हल्का हल्का और इसको मल्टीप्लाई कर दूँगा क्योंकि हमारा टेक्स्ट जो है वो दिखना चाहिए। ये पार्ट डन है। अब जो तीन फीचर्स है उनको मैं यहाँ पे लेकर के आऊँगा। पहला जो फीचर है वो ये है, कंट्रोल वी कंट्रोल ए, इसे छोटा कर दूंगा मैं और ये यहाँ पे रहेगा ऑल्ट। फिर दूसरा जो टेक्स्ट है वो यहाँ पे आएगा और जो थर्ड टेक्स्ट है वो आपका आएगा। तो ये तीन फीचर्स हैं जो कि मुझे यूज़ करना है इस हेडफोन्स के। तो इससे मैं यहाँ पे बड़ा कर दूंगा और ये आपका, ये आपका डिज़ाइन हो गया डन। यहाँ पे अगर आप देखो तो मैंने कोई आइकन्स नहीं यूज़ करे हैं, यहाँ पे सिंपल इमेज यूज़ करा है और टाइपोग्राफी यूज़ करी है। यहाँ पे बहुत सारे वेक्टर और आइकन यूज़ कर सकते थे, मैं करना चाहता था, लेकिन हमारा जो इस इमेज का जो क्लास और एक क्लीननेस है ना वो चला जाता। कभी भी ना हमें चीज़ों को लिमिट करना चाहिए कि हमें अब या तो हम इमेज यूज़ करें या वेक्टर यूज़ करें। अगर वेक्टर और इमेज यूज़ करें तो टाइपो के साथ उतना खेलना इंपॉर्टेंट रहेगा क्या? अगर हम वेक्टर नहीं यूज़ करते हैं तो टाइपो को कैसे यूज़ करना है? ऐसे बहुत सारे आपको डिसीजंस लेने पड़ते हैं और फिर आपको चीज़ें क्रिएट करनी पड़ती हैं। यहाँ पे अगर आप देखो तो यहाँ पे मैंने टेक्स्ट और इमेज यूज़ करा है, मैंने कोई वेक्टर नहीं यूज़ करा है, तभी जाकर ये इमेज बिल्कुल क्लीन लग रहा है और एक अलग तरीके का वाइब दे रहा है। वेक्टर यूज़ करने से थोड़ा सा मुझे किडिश वाली फील आने लगती है, तो इसलिए मैंने उसको अवॉइड करा है।